औरंगाबाद में नगरपालिका आम निर्वाचन 2022 चुनाव का मतदान रविवार की सुबह से जारी है। गौरतलब हो कि कपकपाती ठंड के बावजूद मतदाताओं का मतदान केंद्र पर आने का सिलसिला जारी है। इस दौरान एक साथ सभी 3 पदों हेतु मतदान की प्रक्रिया प्रारंभ होने के साथ ही वोटरों में जबरदस्त उत्साह दिखा गया है और अपने अपने घरों से बूथ तक पहुंचकर अपनी बारी के इंतजार में पंक्तिबद्ध खड़े हो गए हैं। आपको बता दें कि इस दौरान जिला मुख्यालय औरंगाबाद के विभिन्न मतदान केंद्रों पर निर्धारित समय सुबह 7 बजे से मतदान शुरू हुआ, जो शाम 5 बजे तक चलेगा। चुनाव के दौरान बुजुर्ग और विकलांग मतदाताओं में भी जोश देखने को मिला। कई जगहों पर 90 वर्ष से ऊपर के बुजुर्ग को उनके परिजन कंधों पर उठाकर लाए। इसी तरह महिलाएं भी घूंघट की ओट से वोट डालने मतदान केंद्र पर पहुंची। आपको बता दें कि महिला अपना चूल्हा चौका छोड़ मतदान की लाइन में लग गई। उधर पुलिस की ओर से किसी भी अप्रिय स्थिति से बचने के लिए पूरी तैयारी की गई थी। इस विषय में वोटरों का, मतदाताओं का क्या कुछ कहना है, पहले आप सुने।
क्या कहना चाहेंगे?
वार्ड नंबर 31 में सच्चिदानंद सिन्हा कॉलेज बूथ पे यहाँ पे 3 बूथ है। बहुत ही शांतिपूर्वक ढंग से वोटिंग हो रहा है और प्रशासन के सख्त मतलब में ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे लगाया हुआ है और वोटिंग बहुत अच्छे तरीक़ा से हो रहा है। मैंने भी आज पहली बार अपना नगर परिषद चुनाव में भाग लिया और वोटिंग किया और शांतिपूर्वक ढंग से वोटिंग हो रहा है।
सही है, शांतिपूर्वक हो रहा है।
क्या अध्यक्ष उपाध्यक्ष का पहली बार मतदान दे रहे हैं, वोट दे रहे हैं, क्या लग रहा है?
हाँ, हम लोग जैसे पहले वार्ड का देते थे, अब 3 पद का दे रहे हैं, वार्ड सदस्य, उपाध्यक्ष, अध्यक्ष का। और यही हम लोग उन लोग से अपेक्षा करते हैं कि शहर को साफ सफाई करें और जहां नल जल ना है वहां नल जल दे दें।
शांतिपूर्वक जो भी जीते अच्छा करे, लेके औरंगाबाद के लिए बहुत अच्छा हो, साफ सफाई, पानी।
क्या नाम जी? अध्यक्ष उपाध्यक्ष का यहाँ पहली बार चुनाव हो रहा है, क्या उम्मीद लग रहा है, कैसा अनुमान लग रहा है, क्या सही है?
सही है, बिल्कुल सही है। कम से कम इससे आम जनता लोग वोट देगा। ऐसे तो हम लोग आम जनता नहीं दे पाते थे, अब आम जनता के चुनाव के हिसाब से होगा तब सही होगा।
आपने वोटरों को सुना, जिसमें पुरुष और महिला दोनों शामिल है, जिनका कहना है कि वोट जो है काफ़ी शांतिपूर्ण तरीके से हो रहा है। वहीं महिलाओं का कहना है कि वो अपना सुबह का काम छोड़कर वोट गिराने आई हैं। आपको बता दें कि इस दौरान नगर परिषद औरंगाबाद के लिए 109, नवीन नगर के लिए 28, रफीसगंज के लिए 36 और देव एवं बारुण नगर पंचायत के लिए 13-13 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इस दौरान पुलिस पदाधिकारी व अनुपातिक तादाद में पुलिस बल की तैनाती की गई है। आपको बता दें कि नगर पालिका आम निर्वाचन 2022 के मद्देनजर वार्ड पार्षद सदस्य, उपाध्यक्ष एवं अध्यक्ष के लिए आज मतदाताओं के द्वारा कई प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला किया जाएगा। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।